क्या आपने कभी रबड़ से भिंडी को काटा है? तो नहीं काटा है ना तो अब काट लीजिए। बहुत ही आसान ट्रिक्स एंड टिप्स फ्रेंड्स आप लोग के साथ शेयर करने वाली हूँ। फ्रेंड्स, काम तो हम रोज़ करते हैं, लेकिन कुछ टिप्स एंड ट्रिक्स अपना कर अपने रोज़ के काम को आसान बना सकते हैं और इन्जॉय करके अपने काम को कर सकते हैं। तो hello friends, welcome back to my channel Didi ye kaise karu में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, पहला टिप्स है मेरा इस तरह के भिंडी को लेकर। भिंडी हम सबके घर में आता है, हम सब भिंडी खाते हैं, बहुत लोग इसे पसंद भी करते हैं, कुछ लोग इसे नहीं भी पसंद करते हैं। लेकिन सबने एक बात नोटिस की होगी कि जब भी हम भिंडी को कट करते हैं ना तो उसमें ढेर सारा लार निकलता है, जिससे भिंडी काटने में हाथ फिसलता है और बहुत दिक्कत होती है। तो आज इस प्रॉब्लम का ना मैं सोल्यूशन लेके आई हूँ, जिससे आपको ना बस एक छोटा सा काम करना है। उसके बाद जब भी आप भिंडी काटेंगे ना तो उसमें से लार नहीं निकलेगा या बहुत कम निकलेगा, बहुत कम चिपचिपा लगेगा आपको। आपको लेना है इस तरीके से नींबू और इसको हम कट कर लेंगे। हमें थोड़े से नींबू की ज़रूरत है और इस तरीके से ना चाकू हो या जिस चीज़ से आप भिंडी को काट रहे हैं उस पर इस तरीके से ना कुछ ड्रॉप उस पर लगा दीजिए, कुछ इस तरीके से। फिर आप भिंडी को इससे कट करिए। आप नोटिस करेंगे ना कि जब भी आप इसे इस तरीके से भिंडी को कट करेंगे ना तो भिंडी में ज़्यादा लार नहीं छोड़ेगा। इस तरीके से बहुत आसानी से आप भिंडी को काट सकते हैं। छोटी सी टिप्स है लेकिन बहुत ही यूजफुल है, एक बार इसे ज़रूर ट्राई करिएगा। इस तरीके से आप ढेरों भिंडी काट सकते हैं और इसमें लार नहीं छोड़ेगा। तो बहुत ही आसान टिप्स है, आपसे एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक एंड शेयर ज़रूर करिएगा। फ्रेंड्स, अगला टिप्स है मेरा इस तरह के जीन्स को लेकर। फ्रेंड्स, जीन्स तो हम सबके घर में जीन्स पहनते ही हैं और इसे हम अलमीरा में रखते हैं, लेकिन इसको आज मैं रखने का बहुत अच्छा सा तरीका बताने वाली हूँ। फ्रेंड्स, अक्सर क्या होता है, कुछ लोग हैंगर में लगा के जीन्स को रखते हैं कुछ इस तरीके से। हम जब उसको हैंग करते हैं ना तो सरक के आपने नोटिस किया हुआ गिर जाता है। पैंट हो या जीन्स हो, कोई भी चीज़ हो इस तरीके की, तो अगर वो सरकने वाला आता है ना, सरक के गिर जाता है। लेकिन आज मैं जो तरीका बताऊंगी ना, बहुत ही आसान, इसे कोई भी इस तरीके से फोल्ड करके रख सकता है और आप किधर से भी जैसे तैसे रखिए, बिल्कुल भी टस से मस नहीं होगा। आप देख सकते हैं, मेरे बोलने से ज़्यादा आप देखने पे विश्वास कर, देखिए मैं कैसे उसको फोल्ड कर रही हूँ। आपको हैंगर लेना है और नीचे से ऊपर की तरफ में उसको फोल्ड करना है। जिस जो उसका पैंट है ना, जो उसका पैर है वो कमर के पास इस तरीके से आ जाएगा। उसको आप अच्छे से बराबर कर लीजिए, अच्छे से सीट लीजिए, उसको चिकना कर लीजिए। उसके बाद देखिए इस तरीके से आपको फोल्ड कर देना है। बहुत ही आसान है, आप एकदम आसानी से इसको कर सकते हैं, ज़्यादा टाइम भी नहीं लगता है, इसको फटाफट कर लेंगे। और देखिए इस तरीके से ना आप उस पर उलट दीजिए। इस तरीके से करके रखेंगे ना, इसके ऊपर आप शर्ट भी लगा सकते हैं, इसको ऊपर ना कई जीन्स को लगा सकते हैं और वो लेकिन बिल्कुल भी सरकेगा नहीं, गिरेगा नहीं। तो कोई भी पैसे नहीं खर्च करने पड़ेंगे। बहुत सी आसान सी टिप्स है, इसे कोई भी कर सकता है। तो I hope आप लोग को ये टिप्स पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा।
फ्रेंड्स, अगला टिप्स है मेरा इस तरह के धागे को लेकर। सुई धागा तो हम सबके घर में होता है, हम सब अपने ही हाथों से कुछ ना कुछ सिलते रहते हैं, छोटी मोटी चीज़ें होते हैं वो अपने हाथों से ही सिल लेते हैं। लेकिन आपने नोटिस किया अगर अपने धागों को अच्छे से नहीं रखा है तो इस तरीके से ना धागे उलझ जाते हैं, ठीक है। तो बहुत दिक्कत होती है और कितना धागा वेस्ट होता है, और वेस्ट होगा, ख़राब होगा, तोड़ के आप फेंकेंगे तो पैसे भी वेस्ट होंगे क्योंकि आप दूसरा ख़रीद के मंगाएंगे। तो एक टिप्स तो ये है कि इस तरीके से ना बिंदी लगा के आप धागे को चिपका सकते हो, जब भी ज़रूरत हो वहाँ से आप इसको निकाल लीजिए और इस तरीके से फिर यूज करने के बाद उस पर बिंदी लगा लीजिए। लेकिन कभी-कभी क्या होता है, हर बार ऐसा पॉसिबल नहीं होता है कि हम वहाँ बिंदी लगाएं, बिंदी निकालें। तो बहुत ही आसान सा तरीका बता रही हूँ, एक बार आप कर लेंगे तो आपको बार-बार करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। एक बार ना इसे कैंची से या ब्लेड से इस तरीके से कट लगा देना है, ठीक है। उसके बाद जब भी आप काम करिए उसके बाद धागे को इस तरीके से आप फंसा के रख दीजिए। इस तरीके से करेंगे ना तो इसमें भी आपको कोई ज़्यादा मेहनत नहीं लगाना है, ना ही कोई पैसे खर्च करने हैं, ना ही कोई ज़्यादा समय लगेगा आपका। एक बार करेंगे और लाइफ टाइम के लिए हो जाएगा। लाइफ टाइम के लिए तो धागा ही नहीं रहेगा। खैर जब भी जितना दिन धागा चले आपका उतना दिन काम ये कर सकते हैं। बहुत ही आसान है, इसे करने में कोई मेहनत भी नहीं लगी है, आपके धागे भी उलझेंगे नहीं, पैसे बचेंगे, टाइम भी बचेगा उस धागे को सुलझाने में। तो बहुत से आसान से टिप्स देखिए, एक बार मैं करके और दिखा दे रही हूँ। बस आपको बीच से इस तरीके से कट लगाना है और जब भी आप धागे का यूज होगा तो कोई इस तरीके से आप फंसा के रख सकते हैं। बहुत ही आसान है, आप इसे एक बार जरूर ट्राई करिएगा। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक एंड शेयर जरूर करिएगा ताकि और लोग भी इस ट्रिक को जान सकें। फ्रेंड्स, अगला टिप्स है मेरा जीन्स को ही लेकर। एक फोल्ड करने का तरीका मैं पहले बताई हूँ, अभी मैं दूसरा फोल्ड बताऊँगी कि बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जो ना हैंग हैंग नहीं करते हैं जीन्स को, ऐसे फोल्ड करके और अलमीरा में तह लगा के रखते हैं। तो आज मैं इसको ना तह लगाने का बहुत आसान तरीका बताऊंगी। इसे भी कोई भी आसानी से इस तरीके से फोल्ड कर लेगा और जीन्स की क्रीच भी ख़राब नहीं होगी, बहुत अच्छे से ये फोल्ड होगा। आप अच्छे से जीन्स को फैला लीजिए कुछ इस तरीके से डबल फोल्ड करके, और आप देख सकते हैं मैं कैसे कर रही हूँ। आपको समझ में नहीं आएगा तो वीडियो को स्लो कर लीजिए या पीछे से एक बार और बैक करके देख लीजिएगा। बहुत ही आसान तरीका है। इस तरीके से फोल्ड करके रखेंगे ना तो बहुत ज़्यादा स्पेस भी नहीं लगेगा। और बच्चों को भी जो जीन्स होते हैं ना इस तरीके से रखेंगे तो क्या करते हैं बच्चे, एक के निकालते हैं चार गिराते हैं। तो इस तरीके से रखेंगे तो बहुत कम स्पेस लेगा, बहुत ही अच्छा भी लगेगा। तो एक बार इसे ज़रूर ट्राई करिएगा। फ्रेंड्स, अगला टिप्स है मेरा भिंडी को ही लेकर। एक तरीका तो मैं बताई हूँ आपको, कोई भिंडी आप ढेर सारा काट रहे हैं उसमें लार नहीं छोड़ेगा, लेकिन आपने नोटिस किया होगा जब ढेर सारी भिंडी आ जाती है, खाना तो हमें अच्छा लगता है लेकिन सबसे ज़्यादा समय लगता है भिंडी को काटने में। अगर आपको जल्दबाजी में भिंडी बनानी है और आप चाहें तो फटाफट काट लें तो बहुत टाइम लगता है एक एक भिंडी को काटने में। तो आज मैं जो तरीका बताऊंगी ना, आप मिनटों में, मिनट भी नहीं लगेगा, आप फटाफट ढेर सारा भिंडी आप ना पाँच मिनट में ढेर सारा एक किलो का किलो भिंडी आप काट के रख सकते हैं फटाफट। आप भिंडी को पहले अच्छे से धो लीजिए और जितना समय आपका लगेगा एक एक भिंडी काटने में, जो मैं तरीका बता रही हूँ ना इस तरीके से काटेंगे ना तो उससे आधे से कम समय में आप भिंडी को बहुत आसानी से काट लेंगे।
आपने भिंडी को धो लिया, अब बस एक छोटा सा काम करना है, इस तरीके से अपने हाथों में ना भिंडी को लाइन बाय लाइन एक तरीके, एक बराबर इस तरीके से उसको इकट्ठा कर लीजिए, कुछ इस तरीके से जैसे मैं करके दिखा रही हूँ, ठीक है। जितना आपके हाथ में आ जाए। और उसके बाद आपको क्या करना है, लेना है रबड़ बैंड। रबड़ बैंड आप कोई सा भी ले सकते हैं, ये वाला है तो आप ये वाला भी लीजिए, पतला वाला है तो पतला वाला भी ले लीजिए। उसके बाद आपको जितना रबड़ बैंड में आता है ना, आप सारी भिंडी को इकट्ठा कर लीजिए। उसके बाद आपको क्या करना है ना, इस तरीके से रखेंगे ना तो फिर आपको पकड़ना नहीं पड़ेगा, भिंडी इधर उधर भागेगी नहीं, बहुत आसानी से आप इसे कट्स कर सकते हैं। तो आप देख सकते हैं कुछ ही मिनट में आप भिंडी को ना एकदम काट के रख देंगे, आपको ज़्यादा समय भी नहीं लगेगा, आपका समय भी बचेगा। बहुत ही बढ़िया टिप्स है फ्रेंड्स। फ्रेंड्स एक बात मैं यहाँ कहना चाहूँगी कि वीडियो अच्छी लगी तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और फैमिली फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करिएगा, क्योंकि आप लोग वीडियो देखते देखते लाइक करना भूल जाते हैं, तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। जो लोग पहली बार मेरे चैनल को देख रहे हैं ना, इस वीडियो को देख रहे हैं, तो प्लीज़ जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि मैं ऐसे यूजफुल वीडियो लेकर आती रहती हूँ। और ये वीडियो आपकी सिटी से किस जगह से देख रहे हैं मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। और ये ट्रिक आपको अच्छी लगे तो लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा।
फ्रेंड्स, साबुनदानी तो हम सबके घर में होता है, लेकिन एक प्रॉब्लम तब आती है कि जब साबुनदानी में हम कोई भी साबुन रखते हैं ना तो वो गल जाता है, वो गल के हलवा बन जाता है। कोई भी साबुन रखें, हम कितना भी पानी उसको सुखा के रखें, इस तरीके से वो टेढ़ा मेढ़ा हो जाता है, गल जाता है। तो आज मैं इसका बहुत ही बढ़िया ट्रिक बताने वाली हूँ जिससे आपका साबुन कभी नहीं गलेगा और ना ही आपको कोई पैसे खर्च करने पड़ेंगे इसमें। तो आपको लेना है इस तरीके से रबड़। जी हाँ, बस आपको रबड़ लेना, रबड़ तो हम सबके घर में कुछ ना कुछ पड़ा ही रहता है। और आपको क्या करना है ना, इस तरीके से साबुनदानी में दो इधर और दो इस तरीके से चौड़ाई में और लंबाई में रबड़ को लगा देना है कुछ इस तरीके से। तो ये हमारा बहुत बढ़िया साबुनदानी बन गया है। अब आपको क्या करना है कि जब भी आप साबुन को यूज करें, जब वो गीला रहे ना, तो इसके ऊपर इस तरीके से आप रखेंगे ना तो वो कभी गलेगा नहीं, क्योंकि वो पानी से टच नहीं होगा, ना ही फर्श पे ही टच होगा। तो इस तरीके से आप रखेंगे आपका साबुन ख़राब नहीं होगा, बिना पैसे का जुगाड़ है। आप इसे एक बार जरूर ट्राई करें, अच्छी लगे तो अपने फैमिली फ्रेंड्स के साथ शेयर ज़रूर करें।
तो फ्रेंड्स, मैंने आपके साथ बहुत यूजफुल टिक एंड ट्रिक्स आपके साथ शेयर किए हैं। उम्मीद करती हूँ कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो जल्दी से लाइक सब्सक्राइब कर दीजिए। और ये जो मैं अभी आपको रुमाल का बना के दिखा रही हूँ, तो इससे पहले वाले वीडियो में मैंने इसका पूरा प्रॉपर वीडियो शेयर किया हुआ है, तो आप चाहें तो जाके वहाँ पे चेकआउट कर सकते हैं मेरे चैनल पे, या डिस्क्रिप्शन में मैं इस वीडियो का लिंक दे दूँगी, आप इसे ज़रूर देखिएगा। इसमें भी मैंने बहुत useful trick and tips share किए हैं, आपके बहुत काम आएगा, आपके पैसे बचाएंगे। तो मिलते हैं एक नए वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।